नमस्कार दोस्तों, मार्गदर्शन पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पे बरसती रहे। और दोस्तों, आज की पूजा के लिए आपको शुभ मुहूर्त की आवश्यकता होगी, इसीलिए मैंने आपके लिए शुभ मुहूर्त और बहुत स्थिर लग्न, जिस लग्न में माता लक्ष्मी की पूजा करना विशेषकर श्रेष्ठ होता है। दोस्तों, दो लग्न जो होती हैं वह श्रेष्ठ होती हैं माता लक्ष्मी की पूजा के लिए। तो एक आज आप जानेंगे कि वो दो लग्न कौन-कौन सी है जिसमें आप माता लक्ष्मी की पूजा करें तो माता लक्ष्मी स्थिर रूप से आपके घर में निवास करेंगे। दोस्तों, हम सभी की यही तो इच्छा होती है, यही तो कामना होती है कि आज के दिन हम माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करें, श्री गणेश को प्रसन्न करें, तो वो हमारे घर में पूरे वर्ष, वर्ष क्या दोस्तों, हम तो सोचते हैं कि माता लक्ष्मी सदा सर्वदा के लिए हमारे घर में निवास करें। क्यों तो दोस्तों, माता लक्ष्मी का स्वभाव जो है चंचला है और चंचला माँ लक्ष्मी को रोक, रोकने के लिए हमें बहुत सारे प्रयत्न करने पड़ते हैं। दोस्तों, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी जो कि बहुत अधिक ज़रूरी है आपके लिए। आज के दिन मुझे पता है आप सभी अपने अपने काम में बहुत अधिक व्यस्त होंगे और मैं आपका बहुत अधिक समय भी नहीं लूँगी, बस कुछ ज़रूरी चीज़ों की तरफ आपका ध्यान खींचना चाहती हूँ। सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों कि आप अपने घर को साफ़ कर रहे होंगे, मुझे पता है कि कर चुके होंगे, कर रहे होंगे, तो फिर आप उस घर को साफ़ करने के बाद आप पूरे घर में गंगा जल और हल्दी मिलाकर के छिड़काव करना न भूलें। दोस्तों, मुख्य दरवाजे के सामने भी आप हल्दी और गंगा जल जरूर छिड़कें। ये काम आपको पूजा से पहले कर लेना है, यानी जो पूजा का शुभ मुहूर्त है उससे पहले कर लेना है। अब दोस्तों, बात ये आती है कि जो नई फ़ोटो या नई मूर्ति आप घर में लाए हैं उनको पूजन से पहले आपको एक बार गंगा जल का छिड़काव करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये बातें काफ़ी महत्वपूर्ण है। पूजा से पहले आपको इन चीज़ों को कर लेना है, तो आपको ये चीज़ अवश्य कर लेना है। और दोस्तों देखिए, दिवाली की पूजा हम सभी चाहते हैं माँ लक्ष्मी हम पे प्रसन्न रहे, पर आप देखते हैं कोई बहुत अधिक विधि विधान से करने के बाद भी किसी को लाभ नहीं होता है और कोई बहुत कम पूजा करता है, बहुत कम समय में उसको माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो जाती है। तो दोस्तों, बहुत ज़रूरी होता है हमारा श्रद्धा, भक्ति और भाव। आज पूरे दिन माँ लक्ष्मी को हृदय से मनन कीजिए। देखिए, पूजा पे बैठ करके माला जपना अगर आपके बस का है, आप सामर्थ्यवान है इसको करने में, तो फिर आप करें, नहीं है तो फिर आप माँ लक्ष्मी का नाम जपते रहें, मंत्र जपते रहें मुँह में। और दूसरी चीज़ है दोस्तों, जो कि बहुत बड़ी विशेष बात है कि आज के दिन संध्या समय, देखिए सुबह के समय तो मैं मना नहीं कर रही हूँ आपको कि क्योंकि हो सकता है किसी को बहुत अधिक परेशानी हो, लहसुन और प्याज युक्त भोजन संध्या के समय आप अपने घर में न बनाएं। अगर आप हमेशा मेरी वीडियो देखते होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा कि मैंने बताया था कि सिर्फ संध्या समय आपको पूजा संपन्न कर लेने से आपकी दिवाली समाप्त नहीं होती है या फिर आपकी दिवाली पूजा जो है वह संपूर्ण नहीं होती है। दिवाली जो है पूरी रात्रि मनाई जाती है, पूरी रात्रि का ये उत्सव है। और जो माता लक्ष्मी के उत्सव में जागरण नहीं करता है और तुरंत सो जाता है तो उसके घर माँ लक्ष्मी निवास नहीं करती हैं। दोस्तों ध्यान दीजिए इन बातों को, मैं बिल्कुल आज आपका समय बिल्कुल नहीं लेना चाहती हूँ। बस ये ज़रूरी चीज़ें मैं सोच रही हूँ कि मेरे पूरे यूट्यूब परिवार की तरफ पूरे पूरे परिवार को पहुँचे और वो लोग लाभान्वित हो इन चीज़ों से, और ये चीज़ें जो है वह बहुत ज़रूरी है आपको जानना। दोस्तों एक और ज़रूरी चीज़ है कि आज के दिन अगर आप माँ लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं तो सोइए मत, बिल्कुल सोना मना है दोस्तों। अगर आपकी सोने की इच्छा है तो बारह एक बजे के बाद सोइए, क्योंकि दोस्तों आपको ये वीडियो मैं थोड़ा सा पहले देने वाली थी, लेकिन मुझे भी थोड़ा सा समय का अभाव हो गया और मैं आपको ये बातें नहीं बता पाई। तो सोइए बिल्कुल मत, आपको सोने से माँ लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो सकती हैं। दोस्तों वो देवी हैं, बिल्कुल हम जिस भाव से पूजा करेंगे वो बिल्कुल नहीं हमसे नाराज होंगे। पर दोस्तों किसी किसी जातक की कुंडली में माँ लक्ष्मी की का योग जो है बहुत कम होता है, तो वैसी स्थिति में हमें माँ लक्ष्मी को मनाना है, प्रसन्न करना है, तो उसके लिए रात्रि जागरण जरूर करना चाहिए। दोस्तों रात में पूजा के बाद हमें कम से कम 12 या 1 बजे तक माता का आगमन का प्रतीक्षा करना चाहिए। दोस्तों जैसा कि रात को हम दरवाजे खोल करके और नहीं बैठ सकते हैं तो दरवाजे बंद रखिए, पर आप अपने घर में या तो अपने खुद मंत्र जपिए या फिर किसी मोबाइल टेप रिकॉर्डर कहीं आप चला दीजिए और उनको सुनते रहिए। कुछ नहीं कर सकते हैं तो बस परिवार के साथ जागरण कीजिए। अब दोस्तों बात करती हूँ कि ये तो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हम सबने बहुत सारे प्रयास किए, श्री गणेश को लाया, मतलब बहुत सारे कोशिशें हमारी रहती हैं कि माता लक्ष्मी जो है हमसे प्रसन्न हो जाए। अब दोस्तों वही बात आती है पूजा के संदर्भ में कि पूजा हम किस मुहूर्त में करें, क्योंकि दोस्तों जैसा कि सभी जानते हैं कि हम छोटा बड़ा हर काम जो भी करते हैं उसमें मुहूर्त ज़रूर देखते हैं। तो आज का ये शुभ मुहूर्त, दिवाली का शुभ मुहूर्त जो है, वैसे तो दोस्तों पूरे दिन जो है सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है, और इस सर्वार्थ सिद्धि योग जिसका नाम ही है सर्वार्थ सिद्धि, यानी सम, सभी सिद्धियां देने वाला, तो दोस्तों ऐसा दिन तो अपने आप में ही काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों इस मुहूर्त में आपको पूजा कब करना है, इस मुहूर्त में आपके लिए जो जन सामान्य के लिए मुहूर्त है दोस्तों वो स्थिर लग्न कहा जाता है। उस स्थिर लग्न में हमें पूजा करना चाहिए। तो स्थिर लग्न कब से है? शाम पाँच बजकर तीस मिनट से रात्रि सात बजकर तीस मिनट के बीच, इस बीच हमें अपनी पूजा कर लेनी चाहिए। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं, अगर आप लगातार देखते होंगे तो जानते होंगे कि ये जो मुहूर्त होता है उस मुहूर्त में अगर आप अपनी पूजा शुरू कर लेते हैं और उसके बाद भी देर तक आपकी पूजा चलती है तो कोई समस्या नहीं, बस इस मुहूर्त में आपको अपनी पूजा शुरू कर लेनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं दूसरा जो शुभ मुहूर्त है उसका। दोस्तों ये सिंह सिंह लग्न कही जाती है। सिंह सिंह लग्न में पूजा रात्रि को होती है। अक्सर व्यापारी वर्ग जो लोग होते हैं वो सिंह लग्न जो रात्रि का लग्न होता है उसी में वो पूजा करते हैं।
तो ये लग्न कब है? रात 12 बजे से दो बजकर पंद्रह मिनट के बीच, इस बीच पूजा कर लेते हैं लोग। पर दोस्तों मैंने फिर मैं फिर बता रही हूँ आपको कि जो जन सामान्य है वो रात्रि को पूजा नहीं करता है, क्योंकि करने में कोई समस्या नहीं है, आप इस समय भी मंत्र जप कर सकते हैं, पूजन कर सकते हैं। पर ये सिंह लग्न में अक्सर यही देखा जाता है कि व्यापारी वर्ग या जो कोई भी चाहे, मैं फिर बता रही हूँ कि आपको मना नहीं है, आप ये पूजा कर सकते हैं, सिंह लग्न में भी कर सकते हैं। तो इस लग्न में पूजा करना जो है सर्वश्रेष्ठ होता है। और जन सामान्य के लिए जो मैंने बताया पाँच बजकर तीस मिनट से सात बजकर तीस मिनट के बीच। दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।